हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं सुमित महेश्वरी सर। आज का टॉपिक है लोकसभा अध्यक्ष। देखते हैं इसके बारे में। देखिए, लोकसभा अध्यक्ष जो है, ये कहा जाता है कि लोकसभा अध्यक्ष ये पीठासीन अधिकारी होते हैं लोकसभा सदन के। आपको पता है संसद में दो सदन हैं, एक लोकसभा और एक राज्यसभा। लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है, जबकि राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है। तो दोनों ही सदनों में पीठासीन अधिकारी होते हैं। पीठासीन अधिकारी का मतलब सबसे वरीय पदाधिकारी। लोकसभा में पीठासीन अधिकारी अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं, जबकि राज्यसभा में पीठासीन अधिकारी सभापति और उपसभापति होते हैं। तो देखिए, लोकसभा अध्यक्ष एक पीठासीन अधिकारी होता है और इसका जो चुनाव है वो पहली बैठक में सदस्यों के बीच से अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। यानी जो नई जो है लोकसभा का गठन होता है, नवनिर्वाचित लोकसभा का गठन होता है, तो उसमें जो पहली बैठक होती है उन्हीं के बीच से एक सदस्य का चुनाव होता है, ठीक है। और चुनाव की जो तारीख है वह पहली बैठक में ही जो है राष्ट्रपति तय करते हैं और उस तारीख को अध्यक्ष का चुनाव हो जाता है। देखिए मित्र, जो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पद का जो उद्भव है यह अधिनियम 1919 के तहत 1921 में हुआ था। देखिए, अधिनियम 1919 ये मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है, या इसको भारत सरकार अधिनियम 1919 भी कहते हैं, ठीक है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। तो अब यहाँ पे देखा जाए, इस अधिनियम के तहत इस पद का उद्भव हुआ, लेकिन 1921 में जो है इसको कहा जाता है कि ये कार्य में आ गया। उस समय अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को क्रमशः प्रेसिडेंट और डिप्टी प्रेसिडेंट कहा जाता था। अध्यक्ष को प्रेसिडेंट और उपाध्यक्ष को डिप्टी प्रेसिडेंट कहा जाता था। और ये अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का जो नामकरण है यह 1935 भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत दिया गया। देखिए, लोकसभा के अध्यक्ष का कार्यकाल सामान्यतः पाँच वर्ष का माना जाता है, परंतु इनका कार्यकाल जीवन काल का होता है। यानी अगर लोकसभा जो है भंग हो जाता है या लोकसभा जो है विघटित हो, हो जाता है पाँच वर्षों के बाद, तो जब तक नए लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं होती है तब तक ये अपने पद पर बने रहते हैं। देखिए, लोकसभा अध्यक्ष अध्यक्ष के पद की शपथ नहीं लेता है, यह लोकसभा के सदस्यता की शपथ लेता है, क्योंकि वह लोकसभा के ही सदस्य होते हैं, तो एक व्यक्ति दो बार शपथ नहीं ले सकता है।
पहले अध्यक्ष जीवी मावलंकर थे और पहली महिला अध्यक्ष मीरा कुमार, ये कल भी यानी पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात किया था। और वर्तमान में ओम बिरला है। यह सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में जो है इनकी नियुक्ति हुई है ओम बिरला की, जो कि अट्ठारहवीं जो है अध्यक्ष हो चुके हैं ये। देखिए, अनुच्छेद चौरानवे में जो कहा गया है कि लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को देगा। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात किया था कि अध्यक्ष उपाध्यक्ष को त्यागपत्र देता है और उपाध्यक्ष अध्यक्ष को त्यागपत्र देता है। अध्यक्ष को अगर हटाना हो तो दो तिहाई बहुमत से हटाया जा सकता है, मगर इसके लिए चौदह दिन पहले उस आ, उसको सूचना देना होगा, उसको नोटिस देना होगा। देखिए दोस्तों, कभी-कभी ये होता है कि साधारण बहुमत से कई विद्यार्थी जो है वो बोलते हैं कि उनको हटाया जा सकता है। नहीं, साधारण बहुमत से नहीं, दो बटा तीन बहुमत होना चाहिए तो ही जो है उनको हटाया जा सकता है पद से। यदि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की लोकसभा की सदस्यता समाप्त हो जाती है तो उनको पद को छोड़ना होगा। यानी अगर लोकसभा में उनकी सदस्यता समाप्त हो जाती है तो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद भी उनको छोड़ना होगा, क्योंकि पहले वो लोकसभा के सदस्य हैं, बाद में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं। तो अगर सदस्यता ही नहीं रहेगी तो फिर वो अध्यक्ष नहीं रह पाएँगे। देखिए, जीवी मावलंकर हुकुमदेव बलराम जाखड़ के विरुद्ध जो है प्रस्ताव लाया गया था, परंतु ये असफल रहा। यानी इनको हटाने के लिए जो है प्रस्ताव लाया गया था, परंतु ये असफल रहा। उसके बाद फिर किसी के प्रति जो है प्रस्ताव नहीं लाया गया और यहाँ पे आप देख रहे हैं लाया भी गया था, परंतु ये असफल रहा। नेक्स्ट है अनुच्छेद 96, अनुच्छेद छियानवे। जब अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को पद से हटाने पर विचार हो रहा हो तब वह अपने पद पर नहीं बैठेंगे, परंतु लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकते हैं। <clears throat> यानी कहा जाता है कि जब उनके उनको पद से हटाने का विचार चल रहा हो तो अपने पद पे नहीं बैठेंगे, वह लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकते हैं। फिर आगे देखते हैं अध्यक्ष के कार्य एवं शक्ति। देखिए, बैठक की अध्यक्षता और कार्यवाही का संचालन। ये कहा जाता है कि लोकसभा के अध्यक्ष जो है वो बैठक की अध्यक्षता करेंगे, यानी प्रतिदिन जो बैठक होती है, और कार्यवाही का संचालन करेंगे। कार्यवाही का संचालन इस बैठक के पश्चात जो कार्यवाही होती है उसकी वो संचालन करेंगे। यानी लोकसभा अध्यक्ष अगर किसी सदस्य को जो है बोलने का अधिकार देते हैं या वो कहते हैं कि अब आप बोल सकते हैं, अब आपका समय है, तो उनको बोलना होगा। और अगर ये कहते हैं नहीं अभी आपका समय नहीं है तो उनको नहीं बोलना होगा। अगर लोकसभा अध्यक्ष चाहें तो किसी की सदस्यता समाप्त भी कर सकते हैं अगर उनकी बातों को ना माने तो।
देखिए, गणपूर्ति ना होने पर सदन स्थगित कर सकता है। यानी कहने का मतलब पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात किया था कि यदि गणपूर्ति कोरम पूरा नहीं होता है, अर्थात एक बटा दस, यानी अगर लोकसभा की बात करें तो पचपन सदस्य अगर उपस्थित नहीं होते हैं, उससे कम होते हैं, तो वहाँ पे लोकसभा अध्यक्ष जो है वह बैठक को स्थगित कर सकता है। देखिए यहाँ पे भंग कर सकता है ये कभी नहीं बोलिएगा, स्थगित कर सकता है, क्योंकि भंग और स्थगन में अंतर है। भंग का मतलब जो है पूरा कार्यकाल भंग हो जाएगा और भंग करने की शक्ति लोकसभा अध्यक्ष में नहीं है, वो राष्ट्रपति करता है। भंग करना या सत्र का सत्रावसान करना यह राष्ट्रपति करता है, जबकि बैठक का स्थगन लोकसभा अध्यक्ष करता है। और स्थगन दो तरह के होते हैं, एक निश्चित काल के लिए होता है और एक अनिश्चित काल के लिए होता है। निश्चित काल के लिए मतलब लोकसभा अध्यक्ष आगे का समय देते हैं कि हाँ चार बजे शाम तक के लिए सभा को स्थगित किया जा रहा है, तो ये निश्चित काल हो गया। और अगर अध्यक्ष समय नहीं देते हैं तो उसको अनिश्चित काल का स्थगन कहा जाता है। देखिए इसका विवरण जो है अनुच्छेद संख्या सौ के चार में किया गया है। अब देखिए दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है लोकसभा अध्यक्ष जो है दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन। अब देखिए संयुक्त अधिवेशन कब बुलाया जाता है, तो अगर किसी विधेयक पर किसी प्रकार का विवाद हो रहा हो या कोई एक सदन जो है उससे सहमत न हो, तो वहाँ पर राष्ट्रपति द्वारा जो है संयुक्त बैठक बुलाया जाता है, परंतु उनकी सदस्यता, उनकी अध्यक्षता जो है वो लोकसभा अध्यक्ष करते हैं और इसका विवरण अनुच्छेद संख्या 118 के चार में दिया गया है। देखिए राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन बुलाता है, यह अनुच्छेद संख्या 108 में है, जबकि लोकसभा अध्यक्ष उसकी अध्यक्षता करता है, यह अनुच्छेद संख्या 118 में है। ये ध्यान में रखिएगा। राष्ट्रपति यदि अधिवेशन बुलाता है, संयुक्त अधिवेशन बुलाता है, तो वह अनुच्छेद संख्या 108 में है, जबकि लोकसभा अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करता है, इसका विवरण 118 में है। देखिए कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करता है। यानी विधेयक पहचान की प्रक्रिया जो है वो लोकसभा अध्यक्ष के पास ही होती है और धन विधेयक आपको पता है अनुच्छेद संख्या 110 में वर्णित है। देखिए निर्णायक मत का अधिकार, लोकसभा अध्यक्ष के निर्णायक मत का अधिकार अनुच्छेद संख्या 100 के एक में वर्णित है। देखिए निर्णायक मत का मतलब क्या होता है, वैसे तो लोकसभा अध्यक्ष को मत देने का अधिकार नहीं है, परंतु अगर वह मत देता है तो निर्णायक मत होता है। जैसे अगर किसी बिल पे, किसी विधेयक पे जो है दोनों पक्षों से बराबर वोट आता है, यानी हाँ में भी उतना ही और ना में भी उतना ही एक समान अगर वोट आता है तो वहाँ पे टाई हो जाता है। तो इस प्रकार से लोकसभा अध्यक्ष अपना मत दे करके उसका निर्णय करते हैं। अर्थात अगर वहाँ पे लोकसभा अध्यक्ष ने अपना मत दिया तो कोई ना कोई निर्णय निकल आता है, इसलिए जो है इनके मत को निर्णायक मत कहा जाता है और निर्णायक मत को हम लोग कास्टिंग वोट भी कहते हैं। देखिए यहाँ पे कह रहा है लोकसभा के सभी संसदीय समिति के सभापति के अध्यक्ष की नियुक्ति स्पीकर ही करता है। यानी लोकसभा में जितने भी समिति होते हैं, जैसे मान लीजिए कि लोक उपक्रम समिति हो गया, प्राकलन समिति हो गया, लोक लेखा समिति हो गया, उन सब के सभापति या उसको अध्यक्ष भी कह सकते हैं कि नियुक्ति लोकसभा अध्यक्ष ही करता है। और कुछ कुछ समिति जो है उसके अध्यक्ष स्वयं लोकसभा अध्यक्ष होते हैं, जैसे कार्य मंत्रणा समिति, नियम समिति या सामान्य प्रायोजन समिति के अध्यक्ष खुद लोकसभा के अध्यक्ष ही होते हैं। इस बात को याद रखिएगा। कार्य मंत्रणा समिति, नियम समिति, सामान्य प्रायोजन समिति के अध्यक्ष खुद लोकसभा के अध्यक्ष ही होते हैं। उसके बाद है दल बदल के आधार पर किसी सदस्य की अयोग्यता का विवाद का निपटारा। तो लोकसभा अध्यक्ष जो है दल बदल के आधार पर, दल बदल कानून के आधार पर किसी भी सदस्य की अयोग्यता का विवाद का निपटारा कर सकता है। ये लोकसभा अध्यक्ष के पास शक्ति होती है। और दल बदल का उल्लेख जो है ये दसवीं अनुसूची में किया गया है। इसको कब शामिल किया गया? इक्यानवे संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के तहत। इक्यानवे संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के तहत जो है इसको शामिल किया गया है। तो दोस्तों आज मैंने जो है लोकसभा अध्यक्ष से संबंधित कुछ इम्पोर्टेंट बातें कही हैं। अगर आपने इतना कवर कर लिया तो आपका क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अगला वीडियो जो है मैं इससे संबंधित ही और कुछ डालने की कोशिश करूंगा। फिलहाल अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे बटन दबा दीजिए, क्योंकि आगे का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों।